आप सबी का स्वादत है हमारे YouTube चैनल Multitex सानुनी चली मैं आज आप लोग के लिए लेकर आएं कलेंडर ट्रिक्स कलेंडर ट्रिक्स लेकर आएं चली मैं आप लोग को बताती हूं प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजे कीजिए सिप्स्क्राइब कीजिए और स्टियर भी कीजिये अगर वीडियो पर्शंद आ रहा है तो चलिए हम लोग आते हैं कोशन नमबर वन पे कोशन नमबर वन है यदि परली अक्टूबर को रविवार हो तो पहली नमबर को क्या होगा बोरा है कि अगर एक अक्टूबर को एक अक्टूबर को अगर संडे है तो एक नौमबर को क्या होगा ठीक है यही कोश्चन कहा रहा है कि एक अक्टूबर को अगर संडे है तो एक नौमबर को क्या होगा तो हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि अक्टूबर कितने दिन का होता तो आप लोग को पता है कि October 31 days होता है October में October 31 days का होता है और उसमें बोरत पहली October पो रहा हुआ है तो पहली October तो होगी है इसमें हम लोग 1 less कर रहे हैं ठीक है तो 31 में से 1 less कर देते हैं तो हम लोग के पास बलिया 13 फिर हम लोग को पूर रहा है पहली November को क्या होगा पहली November को क्या होगा तो जो दिया रहता है उससे हम लोग को less कर देना रहता है शब्ट्रेक्ट कर देना रहता है और जिसके बारे में पूछा जाता है उसको हम लोगों को एड कर देना रहता है तो पहली November इसमें प्लस one him to cant करेंगे तो क्या हो जाएगा 31 हो जाएगा 31 हो जाएगा ठीक है ठीक है ठीक है यह जो कोश्चन नुमर्ण है यह बहुत वार एक्जाम में आ चुका है ठीक है आप लोग अगर एक्जाम दिये होंगे तो देखें होंगे बहुत वार यह कोश्चन आ चुका है अब हम लोग यह 31st को क्या करेंगे 7 से divide करेंगे 7 से क्यों divide करेंगे क्योंकि मैं आप लोग को पहले भी बता चुकी हूँ 1 week equal to 7 days होता है तो इस पर जिसे हम लोग इसे 7 से divide करेंगे ठीक है 7 से divide करेंगे 7 4 is the 28 7 4 is the 28 और हमारा बज़े रिमेंडर 3 ठीक है इसमें portion का कोई काम नहीं होता है जो भी होगा आपको remainder का काम होता है जो remainder बसता है हमें उसी को लेकर आगे बढ़ना होता है तो हमारा remainder क्या बचा 3 अब देखिए पहली October को क्या था रवी बार था ठीक है रवी बार था पहली October को 1st October को क्या था संडे था अब हम लोगों बोढ़ रहा है 1st number आगे की और बढ़ने बोढ़ा पीछे नहीं तो यहां जितना remainder बसता है हम लोगों उतना आगे बढ़ा जाता है तो हम लोग क्या संडे से आगे बढ़ेंगे तो संडे तो दिया ही होगा है Monday, Tuesday, Wednesday क्या हो जाएगा Wednesday मिल्स बूधवार देखिए हमारे option में दिया हुआ है बूधवार जी 3 C, C नमबर में दिया हुआ है बूधवार और बूधवार हमारा right answer हो जाएगा आप लोगों समझ में आया क्या कि सबसे पहले October 31st का था उसमें एक को सब्ट्रैक्ट कर दिये और फर्श नमबर के पुछ आदा तो वन एड़ कर दिये और ऐसे कलेंडर का कुछ भी हो तो 7 से डिलिजब करेंगे क्यूंकि 1 विक्यूबर तो 7 डेज होता है और अगर आगी की और बढ़ रहा है तो एड़ कर देंगे पिछे कली ओर करेगा तो सब्ट्रैक्ट कर देंगे ठीक है फ्रेंट चलिए अब हम लोग आते हैं कोशन नमबर टू में कोशन नमबर टू कह रहा है कि यदि 30 जन्वरी 2013 को गुरुवार हो तो 3 मार्च 2013 को कौन सा दिन था ठीक है तो सेम है ठीक है 3 जन्वरी 2013 को गुरुवार सबसे पहले मैं आपको बता दू कि जन्वरी क्या होता है 34 स्ट्रेक्ट होता है तो इसमें क्या करेंगे हम लोग 31 में से 30 सब्च्ट्रेक कर देंगे मतलब जो पीच उगा है उसको हम लोग सब्टेक्ट करतेंगे तो क्या बच गया 1 फिस जनर्वरी के बाद आता है February अता मार्ट आता है और February में होता है 28 या 29 देज होता है तो वो हम लोग कैसे डिसाइड करते हैं कि 28 29 कब होगा आप लोग परे होंगे लीपियर जब होता है त तो देखिए, 2013 बोड़ा है तो 2013 तो हमार लीपियर है नहीं, लीपियर है और लीपियर हम लोग कैसे करते हैं जो यह 4 से पुरण पुरण डिविजबल हो वो लीपियर होता है तीक है जैसे 2012, 2014, 2020 ठीक है तो यह तो लीपियर है तो यह हमार्मारा February क्या हो जाएगा February हो जाएगा 28th date का तो और यहां 1 बच रहा था 28 प्लस 1 ठीक है है नहीं यहां 1 बच रहा था 28 प्लस 1 और मारा मार्ट 3 मार्ट पूशा तो प्लस 3 करेंगे ठीक है अब सभी को add कर देंगे क्या हो जाएगा 32 हो जाएगा ठीक है और मैं आप लोग को भी बताई हूँ कि कुछ भी ऐसा हो तो मैं 7 से डिवाइड करना होगा क्यूंकि एक सब्ता में 7 दिन होता है इसलिए अब हम लोग 7 से डिवाइड करते हैं तो 7 फोल्ट अब 28 हम बच गया remainder 4 और हम आप लोग को बता चुके कि इसमें remainder का ही यूज होता है तो 4 दिन अब हम लोग को आगे की ओर बढ़ जाना है गुरू बार तो दिया हुआ है मिल्स सोस्दे दिया हुआ है तो हम लोग को Friday सेटेडिक, संडे, मंडे होगी अब 4 दे आगे तो क्या हो जाएगा इसका राइट अंसर हो जाएगा मंडे मिल्स सोमाट जो option डी में दिया हुआ है ये हमारा राइट अंसर हो जाएगा ठीक है फ्रेंट आप लोग को समझ में आ रहा है चलिए दोस्तों अब हम आप लोग को question number 3 दिले चलते हैं यदि 13 February को गुरु वार हो तो 4 January को क्या होगा ठीक है 13 February को गुरु वार हो तो 4 January को क्या होगा अभी तक हम आप लोग को जितना question बता है सब आगे का दिया रता था उसे आगे का होसा था लेकिन इस बार दिया हुआ आगे का और कुछ पीछे करा है तो उसमें कुछ भी नहीं करना है क्या जी आप लोग को पता है February 28 देज का होता है 28 देज का होता है उसमें से पहले हम लोग क्या करेंगे 13 माइनस कर देंगे ठीक है जिसको पूछ रा उसको एड करेंगे तो 4 January जिसको उनलोग एड करदेंगे तो क्या बचेगा? 19 ठीक है? 19 और अब हम लोग जिसको क्या करेंगे? 7 से डिवाइड कर देंगे 19 को 7 से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा? 7 टू सब 14 तो चार जन्वरी को क्या होगा अब आगे इधर पीछे की और बढ़ने बोल रहा है ठीक है पीछे की और तो पढ़ने बोलता था तो मैं आप लोगो बता दी हूं ठीक है पांच बीआट्र हमेसा अम लोगो दियान की इसके देना रहा रहा है तो यह क्या है गुरूवार और ठीक है 90 को 7 से डिवाइट तो 7 हुजा 14 और हम लोंका रिमेंडर 5 बजा था अब हम लोंको 5 आगे की मतलब पीछे की ओर बढ़ना है ठीक है तो थ्रस्डे यह इधर 1,2,3,4,5 पीछे की ओर बढ़ना है तो थ्रस्डे पहले क्या होता है फिर क्या होता है तुस्डे फिर होता है मंडे फिर क्या होता है संडे फिर क्या होता है सेटर्डे सेटर्डे ठीक है देखे हमारे ओप्शन में दिया हुआ है सेटर्डे मिन्स दनीवार ओप्शन ए दिया हुआ है सेटर्डे ठीक है फ्रेंट, आप लोग कोशी ततर समझ में आ रहा हुगा, अब हम लोग आते हैं कोशन नमर फोर पे, कोशन नमर फोर है, 31 दिन वाले महीने का अंतिन दिन मंगल वार है, तो उसी की 16 दिन कौन सा वार है, ठीक है, इसमें कोई महीना के वार ने बोड़ा, सिब बोड़ा ह वैसा मंद जिसमें की 31 दिन होता है, ठीक है, कोई महीना का नाम नहीं बोड़ रहा है, तो अब हम लोग इसमें क्या करेंगे, ना इसमें आगे, ना पीछे, ना कोई मंद के वार ने बोड़ रहा है, सिब दिन दे दिया है, अब हम लोग को निकालना है, 31 दिन वाले महीने, ठीक है और उसमें क्या 16 में गिन पूछा है तो क्या हम लोग करेंगे 31st minus 16 करेंगे तो क्या हो जाएगा 15 हो जाएगा ठीक है 31 minus 16 करेंगे तो 15 हो जाएगा और हम लोग 15 को क्या करेंगे 7 से डिवाइड करेंगे 7 होता है ना तो 7 से डिवाइड करेंगे तो 7 हो जा 14 remainder 1 हम आप लोग को बता चुके हैं कि always हम लोग को remainder पे ही focus करने जो remainder आता है उसी को हम लोग को करना है तो अंतीन दीन मंगलवार था मतलब कि 31 जो था उसीन कौन था था मंगलवार था आना मंगलवार 31 को मंगलवार था तो एक क्या हो जाएगा हम लोग को पीछे की और फीट पुछ रहा है ना पीछे की और तो मंगल से एक पीछे की और क्या हो जाएगा शोंबार ठीक है जो कि हमारा option D में सोंबार दिया हुआ है गर फ्रेंड आप लोग को नहीं समझ में आ रहा है तो एक बाद हम प्रिपीट कर देते हैं इसमें कोई month का नाम ने दिया था only day दिया था और day था 31st दूर 31st और हम लोग जितना दिया था उसको सब्टेक कर दिये और 7 से डिवाइड कर दिये 7 से डिवाइड कीजिएगा तो जो आपका remainder आ जाएगा उसी को हम लोग फिर ये पीछे की और बढ़ाने तो नहीं क्योंकि 16 के बाद ही तो 31 आता है 16 बास 19 20 18 19 20 21 तब तो 31 आता है तो पीछे तो जब ये था मंगर बार तो हम लोग पीछे के बार पूछ रहा था ना तो क्या हो जाएगा सोन वार इसली हमारा अंसर भी ये सोन वार सङह है चली फ्रेंट हम आप लोग göst को चार कोशन बताएं एक कोशन हम आप लोग को लिए दे ले जो आको अप लोग कमेंट करके बता आई है कोशन है पांचन कोशन जो है एक लिप वर्ष में विशम दीनों की संख्या कितनी है एक वर और मैं रिपीट कर देती हूं आप लोग को कोशन एक लिप वर्ष में विशम दीनों की संख्या कितनी है ओप्शन है 1, 2, 3 या 4 आप लोग प्लीज इसे कमेंट करके बताईएगा नहीं तो फिर हम next class में आप लोग इसका answer बताएंगे ठीक है friend चलिए अब आप लोग हमारा वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो please like कीजिए, subscribe कीजिए और comment भी कीजिए चलिए friend बवाए और हाँ friend और मैंने बहुत ऐसा वीडियो बनाए हुआ math tricky जो की आप लोग मेरे description में जाके देश सकते हैं ठीक है? चलिए फिर हम लोग मिलते हैं next class में